हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ग्रहण को लेकर काफ़ी महिलाएँ बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि आखिर उनको क्या-क्या सावधानियाँ बरतने की ज़रूरत है, उनसे कोई भूल चूक ना हो जाए। काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि सूर्य ग्रहण के दिन गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानियां बरतनी चाहिए और भूल के भी कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए। और आपको एक उपाय भी बताऊंगी, अशुभ मतलब आपको जो ग्रहण का अशुभ प्रभाव पड़ता है उसको दूर करने के लिए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में ही मिल जाएगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को बैसाख अमावस्या के दिन लग रहा है। इस दिन गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखना होगा क्योंकि सूर्य ग्रहण का प्रभाव उन पर हो सकता है। सूर्य ग्रहण से बचने के लिए गर्भवती महिलाओं की आ, कारगर उपाय हैं कौन-कौन से, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ, ठीक है। तो आ, वीडियो पे अगर पहली बार आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। ग्रहण कल पड़, कर, पड़ने वाला है और आपको पूरी जानकारी ग्रहण से रिलेटेड मैं आपको देती रहूँगी। आगे भी ग्रहण पड़ने वाले हैं, चंद्र ग्रहण वगैरह, तो मैं आपको इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन देती रहूँगी, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए, इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को लग रहा है। इस दिन बच्चे, बुजुर्ग और गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार राहु केतु के कारण सूर्य ग्रहण की स्थिति बनती है और सूर्यदेव पर संकट की घड़ी होती है। इस वजह से उस दौरान गर्भवती महिलाओं को अपना खास ख्याल रखना चाहिए, नहीं तो उस पर और उसके शिशु पर ग्रहण का दुष्प्रभाव हो सकता है, ठीक है। सूर्य ग्रहण से गर्भवती महिलाओं को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि वे उनका शिशु, शिशु सुरक्षित रहे। ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं के लिए क्या उपाय हैं? देखिए, सूर्य ग्रहण 2023 गर्भवती महिलाओं को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, चलिए बताते हैं। देखिए, सूर्य ग्रहण के प्रभाव से लेकर समापन तक, मतलब सूर्य ग्रहण शुरू होता है तो प्रारंभ से लेकर समापन तक आपको गर्भवती महिलाओं को घर से, घर में ही रहना है, ठीक है। घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं जाना है। ग्रहण का दुष्प्रभाव उन पर पड़ सकता है, शिशु पर पड़ सकता है। कहा जाता है कि ग्रहण की छाया भी बच्चे पर नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। गर्भवती महिलाएं सूर्य ग्रहण को ना देखें, इससे बचना चाहिए। सूर्य ग्रहण की किरणें का असर उनकी आंखों पर हो सकता है। ग्रहण के समय भोजन नहीं करते हैं। मानता है कि ग्रहण के दुष्प्रभाव के कारण भोजन दूषित हो जाता है। ऐसे में यदि भूख लगे तो फल को अच्छे से साफ करके खा सकते हैं, ठीक है। सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं का सोना वर्जित है, सोने से परहेज करना चाहिए। आप लेट के आराम से रेस्ट कर सकते हैं, टीवी फ़ोन देख सकते हैं, बट आपको सीधे लेटना है, ठीक है। हाथ पैरों को मोड़ के भी नहीं लेटना है। काफ़ी महिलाएं कमेंट कर रही हैं कि मैम क्या हम फोल्ड, पैरों को फोल्ड करके लेट सकते हैं, बैठ सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना, आपको बिल्कुल सीधे लेटना है, ठीक है। पैरों को बिल्कुल फोल्ड नहीं करना है।
गर्भवती महिलाएँ ग्रहण काल में नुकीली वस्तुओं जैसे सुई, कैंची, चाकू आदि का उपयोग ना करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इससे गर्भ में पल रहे शिशु को शारीरिक समस्या होने का डर रहता है, ठीक है। तो गर्भवती महिलाओं के लिए सूर्य ग्रहण का उपाय, चलिए उपाय की हम बात कर लेते हैं कि आपको क्या उपाय करना है सूर्य ग्रहण के समय, ठीक है। जब सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण प्रारंभ होने होने से ठीक पहले गर्भवती महिलाएँ अपने शरीर के बराबर यानी कि सिर से लेकर पैर तक लंबाई का एक धागा ले लें। उसे धागा आपको कैसा लेना है, मतलब कलावे वाला जो धागा होता है वो भी ले सकते हैं, अगर वो नहीं है आपके पास तो जिसको टसर बोलते हैं, ब्लैक कलर का धागा होता है, इसको टसर बोला जाता है, जो कि हम गले में पैर में अक्सर पहना करते हैं, ठीक है। अगर आपके पास कलावा नहीं है तो आप वो टसर भी ले सकते हैं। उसे एक स्थान पर टांग दें, मतलब अपने सर से लेके नीचे पैर तक की लंबाई का धागा आपको कटवा लेना है किसी से, उसके बाद उसको कहीं पे अपने रूम में टांग देना है, ठीक है, जहाँ पे आप रेस्ट करेंगी। पूरे ग्रहण काल में ऐसे ही रहने देना है उस धागे को। ग्रहण समापन के बाद उस धागे को जल में प्रभावित कर देना है। ऐसी धार्मिक मानता है कि ग्रहण के दौरान यदि कोई दुष्प्रभाव होता है तो उसका असर महिला या उसके शिशु पर नहीं पड़ता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि आपको अगर काफ़ी महिलाएँ बोल रही हैं कि मैम हमें टॉयलेट हमारा बाहर है तो क्या हम बाहर टॉयलेट करने भी नहीं जा सकते, तो देखिए बेशक आप जा सकती हैं, बट आपको अपने आप को कवर करके जाना है, ठीक है, बिल्कुल ढक के जाना है। अगर बाहर आपका टॉयलेट है और आपको ढक के जाना है, आप मतलब सूर्य के तरफ बिल्कुल भी आपको नहीं देखना है। और जिनका घर में है तो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आपका बाहर है तो आप अगर बहुत ज़्यादा तेज़ है तो आपको जाइए, लेकिन आप उस समय थोड़ा पानी कम पीजिए जिससे कि आपको बार बार यूरिन की समस्या ना हो, ठीक है। वैसे तो देखिए मैंने आपको पूरा बता दिया है। और बाकी ग्रहण शुरू होने से पहले आप नहा सकते हैं। काफ़ी महिलाएँ बोल रही हैं कि मैम ग्रहण जब लगता है तो क्या नहा नहीं सकते हैं, तो देखिए ग्रहण शुरू होने से पहले ही आप नहा धो के खाना वाना खा के आराम से बैठ जाइए, नाश्ता वगैरह अच्छे से कर लीजिए, पानी वगैरह पी लीजिए। उसके बाद आप क्या कर सकती हैं कि ग्रहण के बाद ना आपको जो उसमें मतलब ग्रहण शुरू होता है उससे पहले आपको एक आध घंटे पहले या फिर एक दिन पहले ही आपको तुलसी के पत्ते तोड़ लेना है और अपने खाने पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ते ज़रूर ऐड करना है, ठीक है, मतलब ज़रूर डाल देना है। और पानी पीने का हो, दूध हो, खाना पीना जो भी है सब में डाल देना है। बाकी आपको प्यास वगैरह लगती है तो आप पानी ज़रूर पी लीजिए, ठीक है। इसके अलावा अगर जब ग्रहण समाप्त हो जाता है, मतलब समाप्त होने के बाद आपको क्या करना है, स्नान करना है, फिर पूजा की साफ़ सफाई करना है, भगवान के वस्त्र और फूल आदि को बदल देना है। उसके बाद विधि पूर्वक पूजा और भोग लगाना चाहिए, ठीक है। तो आपको ये सारा चीज़ें करनी चाहिए। इसके बाद ग्रहण जब समाप्त हो जाता है तो काफ़ी महिलाएँ जो सोचती हैं कि अब मैम क्या हम ऐसे में कुछ दान पुण्य कर सकते हैं, तो जी हाँ, मैंने काफ़ी वीडियो में आपको बताया है, ग्रहण समाप्त होने के बाद अपने घर की शुद्धिकरण करने के बाद, पूजा पाठ करने के बाद आप मतलब दान पुण्य भी कर सकते हैं, ठीक है। बाहर जो भी जिनको ज़रूरतमंद को अगर आप दान पुण्य करते हैं, जैसे कुछ भी दान कर सकते हैं, पैसों से दान कर सकते हैं, पैसे दान कर सकते हैं, अनाज दान कर सकते हैं, दालें हैं, गुड़ है, मतलब जो आपकी जितनी श्रद्धा हो आप उतना कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपके बच्चे के लिए अच्छा रहेगा। लोगों की दुआएं लगती हैं ऐसे में, जिसको हम दान करते हैं वो लोग काफ़ी ज़्यादा दुआ देते हैं आपके लिए, आपके बच्चे के लिए। आपका बच्चा एकदम स्वस्थ होगा ऐसा वो दुआ देते हैं, क्योंकि कोई भी चीज़ हम किसी की भी मानो हेल्प करते हैं तो ऐसे में अगला इंसान हमको ज़रूर दुआ देता है, ठीक है। तो आप चाहें तो जिसको जो ज़रूरतमंद हो उसको आप हेल्प कर सकते हैं, पुजारी, पूजा पंडित वगैरह सबको दे सकते हैं आप, जो आपकी बसरत हो, ठीक है, खुशी से। इसके अलावा देखिए मैंने आपको सारा कुछ बता दिया, लेकिन हाँ एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ। वैसे तो भारत में देखिए तो आपको पता ही है कि भारत में ग्रहण नहीं लग रहा है, भारत में नहीं ग्रहण लग रहा है तो इसका सूतक काल भी मान्य नहीं है, लेकिन आपको फिर भी ये इतना सब कुछ जो छोटे मोटे नियम पालन होते हैं वो कर लेना है, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि जो इसकी टाइमिंग है, ग्रहण की टाइमिंग भी बता देती हूँ। सुबह सात बज के चार मिनट पे शुरू होगा और बारह बज के उनतीस मिनट पे ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ग्रहण शुरू होने से पहले आपको ये सारी चीज़ें कर लेनी चाहिए। अब एक चीज़ आपको क्लियर कर देती हूँ, ग्रहण कहीं भी लगे, ठीक है, लेकिन उसका थोड़ा बहुत प्रभाव यहाँ वहाँ हर जगह पड़ता ही है। तो आपको गर्भवती हैं अगर आप, तो ये नियम पालन ज़रूर करिए, ठीक है। अपने बच्चे के लिए आपको ज़रूर करना चाहिए, कोई भी आ, मतलब आ, परेशानी नहीं होगी आपको, कोई दिक्कत नहीं होगी।
बाकी।
देखिए मैं आपके साथ सारी जानकारी शेयर करती रहूँगी, जैसे जैसे ग्रहण पड़ते रहेंगे हर चीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेट मतलब इन्फॉर्मेशन देती रहूँगी। आपके कोई भी डाउट रह गए हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको डिटेल्स में बताती रहूँगी हर चीज़ के बारे में। और ये वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो मिलती रहे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को अभी मैं यहीं पे एंड करती हूँ और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। Bye bye and take care.